नमस्कार, राज की बात में आपका स्वागत है। 2023 और 2024 कांग्रेस और भारतीय जनता पार्टी दोनों के लिए चुनौतीपूर्ण रहेगा। कांग्रेस को केंद्र में सत्ता में आने की कोशिश करनी है तो कई राज्यों में सत्ता बरकरार रखने की तैयारी भी करनी है, उसके पास चुनौती है। जबकि दूसरी तरफ भारतीय जनता पार्टी को कई राज्यों में सत्ता बनाए रखने की और केंद्र में सत्ता में वापसी की चुनौती है, तो दूसरी तरफ कुछ राज्यों में सत्ता पाने और 2024 की तैयारी करने की बड़ी चुनौती है। उसी में से एक राज्य है राजस्थान, जहां पर कांग्रेस को अपना सत्ता बरकरार रखनी है तो भारतीय जनता पार्टी के लिए ये एक महत्वपूर्ण स्टेट है 2023 के लिए भी और 2024 के लिए भी। यानी कि विधानसभा चुनाव में भी भारतीय जनता पार्टी के सामने एक बड़ी चुनौती है कि राजस्थान में गहलोत की सरकार को गिरानी है, कांग्रेस को राजस्थान से बाहर करना है और दूसरे स्तर पर 2024 के लिए उस चुनौती को सामने रख के देखना है, क्योंकि राजस्थान में 25 की 25 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा है। और आगे अगर 2024 में प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के लिए इतिहास बनाना है, यानी कि बेहतर प्रदर्शन भारतीय जनता पार्टी को करना है, तो राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी के अंदर जो चुनौती है उसको दूर करना पड़ेगा। और इसीलिए अब इसके ऊपर मंथन शुरू हो गया है कि राजस्थान में विधानसभा का चुनाव है और चुनाव से पहले भारतीय जनता पार्टी को एक अलग तरीके की चुनौती का सामना करना पड़ रहा है। हालांकि कांग्रेस के अंदर जो गुटबाजी चल रही है, जो गुट बने हुए हैं, उसकी चर्चा तो मीडिया में भी है। सब लोग जानते हैं इस बात को कि कांग्रेस के अंदर राजस्थान में पायलट और गहलोत के बीच कांटे की टक्कर चल रही है नेतृत्व को लेकर। लेकिन भारतीय जनता पार्टी के अंदर नेतृत्व का संकट कम नहीं है। भाजपा के अंदर भी राजस्थान में अभी पांच-पांच सीएम के दावेदार हैं जिसके ऊपर फैसला लेना है और इसके लिए 3 बैठकें हो चुकी है। PM Modi ने रिपोर्ट की मांग कर ली है। अमित शाह पूरी तरह से एक्टिव हो गए हैं, क्योंकि अब जल्द ही फैसला करना पड़ेगा कि वहां पर सीएम का उम्मीदवार किसे बनाया जाए। और दूसरे गुट के जो लोग हैं, जिन लोगों की नजरें टिकी हुई है कि अगला सीएम वो राजस्थान का हो सकते हैं, उन लोगों को खुश कैसे किया जाए, क्योंकि राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी भी थोड़ी बहुत अंतरकलह से जूझ रही है। हालांकि स्थिति कांग्रेस की तरह नहीं है, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी के नेता इस बात को मानते हैं कि अगर केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से जिसको इशारा मिल गया, जो इन लोगों में से किसी को चुन लिए, तो दूसरे लोगों को उनकी बात माननी पड़ेगी, क्योंकि अब तक का रिकॉर्ड है जिसने भारतीय जनता पार्टी को छोड़ा है, जो अपनी पार्टी बनाया है या अलग रुख अपनाया है, उसका राजनीतिक कैरियर खत्म हो चुका है। जबकि कांग्रेस में दूसरे स्तर का है कि जिसने कांग्रेस छोड़ी, जिन लोगों ने कांग्रेस से अलग रास्ता अपनाया, चाहे शरद पवार हो, ममता बनर्जी हो, ज्योतिरादित्य सिंधिया हो, जितेंद्र प्रसाद हो, सारे के सारे जिन लोगों ने कांग्रेस का साथ छोड़ा, चाहे अपनी पार्टी बनाई या फिर किसी दूसरे पार्टी से गए, उनका कैरियर ऊपर उठा है। इसलिए राजस्थान में जो बात कर रहे हैं अभी सीएम के उम्मीदवारों की और अभी चल रही छोटी मोटी अंतरकलह की, उसको लेकर केंद्रीय नेतृत्व थोड़े चिंतित है और अभी रिपोर्ट मांगी गई है कि इसमें से किन को गहलोत के खिलाफ मोर्चा संभालने के लिए उतारा जा सकता है, क्योंकि भाजपा के पास एक और जो रिपोर्ट आई है, केंद्रीय नेतृत्व ने यह सोचा है कि राजस्थान में केवल कांग्रेस से लड़ना नहीं है, लड़ना गहलोत से भी है, क्योंकि कांग्रेस का कैडर वोट जितना है उसके साथ ही गहलोत की अपनी पकड़ भी है और इसीलिए गहलोत को लड़ने के लिए उन्हीं के कद का एक राजस्थान का नेता भी चाहिए। तो अभी जो राजस्थान के भारतीय जनता पार्टी में दावेदारी पेश की जा रही है, उसमें एक नाम है भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष Satish Poonia का। Satish Poonia इस बीच पूरी तरह से राजस्थान के पॉलिटिक्स में एक्टिव हैं। उन्होंने संगठन में ठीक ठाक काम किया है और जिस तरीके से राहुल गांधी की यात्रा राजस्थान में पहुंची, उसी के समय उन्होंने जन आक्रोश यात्रा की शुरुआत कर दी। राजस्थान में गहलोत की सरकार के खिलाफ अलग-अलग मोर्चों पे लड़ रहे हैं और दूसरे स्तर पर कांग्रेस के भ्रष्टाचार को भी उभार रहे हैं। संगठन में उनकी पकड़ है और इसलिए वो भी ये चाहते हैं कि उनके नाम को भी केंद्रीय नेतृत्व रखें अपने चर्चा में और वो भी आगे बढ़ सकते हैं। लेकिन दूसरे स्तर पर उन्हीं स्टेट के एक केंद्रीय मंत्री हैं जो इस बीच काफी चर्चा में रहे। उन्होंने गहलोत की सरकार को गिराने की पूरी कोशिश की। सचिन पायलट की बगावत में उनके नाम को आगे किया गया गहलोत के गुट के द्वारा और इसलिए इस बीच उन्हें लगता है कि केंद्रीय मंत्री के तौर पर राजस्थान की राजनीति में अपनी अहम भूमिका निभाने को लेकर उनका नाम केंद्रीय नेतृत्व की तरफ से राजस्थान के सीएम कैंडिडेट के तौर पर आ सकता है। और ये हैं केंद्रीय मंत्री Gajendra Singh Shekawat. Gajendra Singh Shekawat उस समय भी चर्चा में रहे जब सचिन पायलट ने गहलोत के साथ बगावत की, कांग्रेस छोड़कर, यानी कि अपने 18 विधायकों के साथ राजस्थान को छोड़ दिया। उस समय भी चर्चा में रहे जब टेप कांड सामने आया और गहलोत की सरकार ने उनके खिलाफ मामला भी दर्ज किया कि ये Gajendra Singh Shekawat जो हैं वो राजस्थान में कांग्रेस के विधायकों को पैसा ऑफर कर रहे हैं, पद ऑफर कर रहे हैं और तोड़ने के लिए कोशिश कर रहे हैं। लेकिन उस बीच उन्होंने गहलोत सरकार से संघर्ष किया और हर मुद्दे पर उन्होंने राजस्थान में कांग्रेस को कमजोर करने की कोशिश की, इसलिए उनके नाम की चर्चा तेजी से होती रही और Gajendra Singh Shekawat का नाम भी सीएम के उम्मीदवार के लिस्ट में है, जिसके ऊपर केंद्रीय नेतृत्व भी चर्चा कर रहे हैं। इन दोनों के अलावा एक तीसरा नाम भी है और वो है केंद्र में अपने स्तर से राजनीति करने वाले और अभी केंद्रीय नेतृत्व के लिए एक महत्वपूर्ण व्यक्ति Om Birla, जो लोकसभा के स्पीकर हैं। लेकिन स्पीकर रहने के बावजूद वो राजस्थान की राजनीति से अलग नहीं हुए हैं। वो दिल्ली में रहते हैं लेकिन राजस्थान से जुड़े हुए हैं। वहां के विधायकों और सांसदों जो भारतीय जनता पार्टी के हैं उनके साथ इनकी बैठकें होती है। हाल फिलहाल भी वो राजस्थान के प्रोग्राम में गए जहां उपराष्ट्रपति जगदीप धनखड़ के साथ वो भी बैठे हुए थे और राजस्थान से उनका नाता भारतीय जनता पार्टी के संगठन के लोगों से भी है। इसलिए वो भी चाहते हैं कि जिस तरीके से उनके नाम की चर्चा होती रही है, अभी स्पीकर के तौर पर उनके कई फैसले मायने रखते हैं, तो ऐसे में उनको भी केंद्रीय नेतृत्व भारतीय जनता पार्टी के सीएम उम्मीदवार के तौर पर राजस्थान में पेश कर सकते हैं। और इसलिए इस बीच उनकी एक्टिविटी राजस्थान में भी बढ़ गई है और अपने जो विधायक हैं, अपने संपर्क के जो सांसद हैं, उनके साथ बैठ के करके वो कोशिश कर रहे हैं कि केंद्रीय नेतृत्व तक, यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी, अमित शाह, जेपी नड्डा, इन लोगों तक अपनी बात पहुंचाएं कि वो भी राजस्थान के पॉलिटिक्स में फिर से एक्टिव होने के लिए तैयार हैं और उनके नाम पर भी विचार किया जाए। दूसरी तरफ इन तीन नामों के अलावा भी एक चौथा नाम अभी-अभी लिस्ट में जुड़ा है, जो ईमानदार माने जाते हैं, पढ़े लिखे माने जाते हैं, टैलेंटेड हैं और केंद्रीय नेतृत्व यानी प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन पर बहुत विश्वास किया है। भले ही उनके नाम के बारे में बहुत ज़्यादा जानकारी लोगों को नहीं है कि वो कहां से हैं, और वो हैं केंद्रीय रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw.
Ashwini Vaishnaw ऐसे उड़ीसा कैडर के आईएएस अधिकारी रहे हैं, वहीं से राज्यसभा सांसद भी हैं, आईआईटीएन रहे हैं, एमबीए किए हैं, आईएएस अधिकारी रहे हैं। मतलब उनके टैलेंट के ऊपर भरोसा किया जा सकता है और जो पॉलिटिक्स में उन्होंने अपनी अलग छाप छोड़ी रेल मंत्री बनने के बाद, जिनके ऊपर प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने भरोसा किया है, वो भी अब राजस्थान की पॉलिटिक्स में एक्टिव दिखाई दे रहे हैं। और भारतीय जनता पार्टी के बारे में ये हमेशा कहा जाता है कि जब भी सीएम के उम्मीदवार की घोषणा की बात आती है तो किसी को कानों कान खबर तक नहीं होता है कि कौन सा नाम सामने आ जाएगा, चाहे उत्तराखंड का हो या कर्नाटक का हो या फिर झारखंड या फिर नॉर्थ ईस्ट में असम का हो। जो जहां जहां नेतृत्व परिवर्तन हुए, जहां जहां सीएम पद की घोषणा हुई, मीडिया के कयासों और जितने भी सूत्र बताए जाते हैं उनको धत्ता बताते हुए एक ऐसे नाम का अनाउंसमेंट हो गया जिसके बारे में चर्चा भी नहीं हो रही थी। और इसी तरह राजस्थान में भी ये चौंकाने वाली बात हो सकती है, क्योंकि अब रेल मंत्री Ashwini Vaishnaw का भी नाम सामने आ रहा है, क्योंकि वो राजस्थान से ही हैं। राजस्थान के पाली डिस्ट्रिक्ट में रहे, जोधपुर में उनका परिवार सेटल हुआ, वहीं से उन्होंने पढ़ाई लिखाई की, आईएएस बने, फिर उड़ीसा कैडर में गए, वहां पर नौकरी भी की और फिर एमबीए करने के बाद कारपोरेट सेक्टर में आए। उनका कैरियर बाहर में रहा है, लेकिन घर राजस्थान का ही है, इसलिए राजस्थान में ऐसे नामों की घोषणा भी हो सकती है जिसपे सारे जो पुराने पॉलिटिशियन राजस्थान के हैं वो सारे के सारे उनको सपोर्ट करने के लिए मजबूर हो जाए। और इन चारों नामों के अलावा एक सबसे बड़ा नाम और जिनके बारे में आजकल मीडिया में चर्चा नहीं है, जिसको राजस्थान के दूसरे पॉलिटिशियन दरकिनार करने की कोशिश कर रहे हैं, लेकिन वो डटी हुई हैं, केंद्रीय नेतृत्व उनके सम्मान की बात करती है, लेकिन फिर भी अभी राजस्थान की राजनीति में संगठन लेवल पर वो अडिग हैं और ज्यादा बाहर में दिखाई नहीं दे रही हैं, वो हैं Vasundhara Raje. Vasundhara Raje भी अपनी लॉबिंग कर रही हैं, वो राजस्थान से टस से मस नहीं हो रही हैं। पिछले दिनों उनसे ये भी बात की गई थी कि क्या वो केंद्र में कोई भूमिका चाहती हैं, क्या मोदी सरकार के कैबिनेट एक्सपेंशन में उन्हें कोई जगह दी जाए या उन्हें केंद्र में बुलाकर कोई बड़े मंत्रालय भी दिए जा सकते हैं, लेकिन उन्होंने अब तक हरी झंडी नहीं दिखाई है। वो राजस्थान की पॉलिटिक्स में ही रहना चाहते हैं और उनके समर्थकों का कहना है कि अशोक गहलोत के सामने अगर कोई खड़ा हो सकता है, जिस व्यक्ति को, जिनको उनके सामने लाया जा सकता है, वो है Vasundhara Raje सिंधिया, क्योंकि संगठन पर भी उनका अच्छा खासा पकड़ है, उनकी पॉपुलैरिटी है, मुख्यमंत्री रह चुकी हैं और ऐसे में वो अभी भी सक्रिय हैं। हालांकि Gajendra Singh Shekawat, Satish Poonia, ये लोग अभी उनको राजस्थान के पटल से दूर रखे हुए हैं। जन आक्रोश यात्रा में भी उनकी कोई भूमिका नहीं दी गई, लेकिन फिर भी वो अडिग हैं और वो भी दावेदारी पेश कर रही हैं, जबकि केंद्रीय नेतृत्व बार-बार राजस्थान के संगठन के लोगों, प्रदेश अध्यक्ष और वहां के मंत्रियों को कहते हैं, मोदी ने भी कहा, शाह ने भी कहा कि Vasundhara Raje को इग्नोर नहीं किया जाना चाहिए, उनको वो सम्मान दें, क्योंकि राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी को एक महत्वपूर्ण भूमिका अदा करने के लायक बनाना और बेहतर बनाने में इनका भी योगदान रहा है। लेकिन वहां के स्टेट लीडरशिप में इस बात की चर्चा रही है कि Vasundhara Raje किसी की सुनती नहीं है, वो अपने तरीके से काम करती हैं और उनके ऊपर भी फैसला होना चाहिए। और इन पांचों नामों में से अब चौंकाने वाले नाम कौन होते हैं या फिर कोई अलग से किसी ऐसे नेता को उभारा जाता है या नाम सामने लाया जाता है जिसके बारे में अभी तक कोई जानकारी नहीं है, ये कहना मुश्किल होगा, क्योंकि अभी राजस्थान में भारतीय जनता पार्टी पूरी प्लानिंग बना रही है, देख रही है कि 2023 के विधानसभा चुनाव और 2024 के लोकसभा चुनाव के बीच एक कड़ी जुड़ी हुई है और 23 में बेहतर प्रदर्शन 24 में अपने उस रिकॉर्ड को कायम रखने के लायक होगा जिसमें 25 की 25 लोकसभा सीटों पर भारतीय जनता पार्टी का कब्जा हो। और इसलिए ये प्लानिंग महत्वपूर्ण है और इनमें से नामों की चर्चा के बीच कहीं न कहीं एक नाम उभर के आएगा जिनके नाम के साथ सब लोग अपनी सहमति जताएंगे और फिर राजस्थान का प्लान अगले 3 दिनों यानी कि भारतीय जनता पार्टी की 16-17 तारीख की बैठक के बाद से शुरू हो जाएगी। तो इसी तरह की खबरों के साथ फिर से हाजिर होंगे, तब तक के लिए बने रहिए हमारे साथ और देते रहिए हमें सहयोग, ताकि इसी तरह की खबर हम आपके लिए लाते रहें। धन्यवाद।